नमस्ते everyone, welcome back to my YouTube channel. मेरे चैनल techtipnow में आप सभी का स्वागत। अभी मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ Pyplot, that is data visualization के लिए जो आप Matplotlib लाइब्रेरी का पाई प्लॉट मॉड्यूल को यूज़ करते हो या पाई प्लॉट इंटरफेस को जो यूज़ करते हो, उसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, सैम्पल पेपर के जो क्वेश्चन सीबीएसई ने सजेस्ट किए हैं और एक बोर्ड में जो एग्जाम पेपर जो पिछले साल हुआ था उसका जो क्वेश्चन है उसको लेके यहाँ पर आपके साथ आया हूँ। इस साल का अगर आप सिलेबस देखेंगे, जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इस साल का ये सिलेबस जो सीबीएसई ने सजेस्ट किया है, यहाँ पर हम क्लास ट्वेल्व पे चलते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे डेटा विजुअलाइजेशन में, मैं इसको जूम कर देता हूँ, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ये बोल रहा है कि पर्पस क्या है प्लॉटिंग का, ड्राइंग कैसे करना है, सेव कैसे करना है, मैटप्लॉटलिब से प्लॉटिंग कैसे करते हैं आप, लाइन चार्ट, प्लॉट चार्ट और बार चार्ट बनाना है, प्लस हिस्टोग्राम आपको देखना है, देन उसका कस्टमाइजेशन के लिए लेबल, टाइटल, लीजेंड्स को सिर्फ आपको क्या करना है, उसके साथ ही आपको वर्कआउट करना है। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि ये जो क्वेश्चंस हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, इसके पहले इसका वन शॉट वीडियो ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे लाइव सेशन लेके अपलोड कर दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। IP Class 12 का क्रैश कोर्स जो अभी परसों नरसों या कुछ दिन में एग्जाम होने वाला है, उसके लिए भी पूरा उसका प्लेलिस्ट नीचे आपको शेयर कर दिया, वहाँ से जाके आप उसको देख सकते हैं। हम बिना टाइम वेस्ट किए हुए एक एक करके सारे क्वेश्चंस को देखते हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि ये जो आईपी का एग्जाम होगा उसमें पाई प्लॉट से पाँच या छः नंबर का क्वेश्चन होता है, उसमें भी मोस्टली पाँच नंबर का एक क्वेश्चन होता है जिसमें कि चार्ट का आपको कोडिंग करना रहता है या कोई कोड दिया हो रहेगा उसकी बेसिस पे चार्ट आपको डेपिक्ट करना रहता है। इसके अलावा एक दो एमसीक्यूज होते हैं, तो बहुत ज़्यादा वेराइटीज़ इसमें नहीं होती है, बट फिर भी हमने अपनी ओर से कोशिश की है कि मैक्सिमम जितने भी कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं क्वेश्चंस के, मैं आपके साथ उसको डिस्कस कर सकूं, सो that इसमें कहीं पे भी कोई गुंजाइश ना बचे कि आपसे ये question, I mean Pyplot से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो मिस हो जाए। चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल आपको भूलना नहीं है, सब्सक्रिप्शन चाहिए। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं ना। यहाँ पर देखिए सबसे पहले ये बात कर रहा है write Python code to plot a bar chart. आप देखिए यहाँ पर ये ग्राफ बना हुआ है, मैं एक मिनट अपने पेन की इंक चेंज कर लूँ। अब इस प्लॉट को देखकर आपको क्या बनाना है, चार्ट बनाना है। सबसे पहली बात तो ये आप इसको देख के समझ सकते हो कि ये कॉलम चार्ट है या इसको हम बार चार्ट भी बोल सकते हैं। अब इसके लिए हमको क्या इस्तेमाल करना पड़ेगा, सबसे पहले तो ऑब्वियसली आप मैटप्लॉटलिब का जो पाई प्लॉट है आप उसको इंपोर्ट करेंगे। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ import matplotlib dot pyplot, ठीक है ना। और उसका आप एक कोई भी नाम दे दो, जैसे एलियस नेम या इसको ऑब्जेक्ट नेम आप बोल सकते हो, that is my PLT. अब इस पीएलटी का हम प्लॉट मेथड या कौन सा मेथड इस्तेमाल करेंगे, एक्चुअली बार मेथड का। अब आप देखिए यहाँ पर जब आप कोई भी प्लॉटिंग करते हैं तो एक्स एक्सिस चाहिए और वाई एक्सिस की वैल्यू चाहिए। तो आप सबसे पहले यहाँ पर एक्स एक्सिस की वैल्यू के लिए एक लिस्ट तैयार करेंगे। आप देखिए इसमें तीन वैल्यूज हैं, गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज। तो हम यहाँ पर ले लेंगे गोल्ड, दूसरा हम ले लेंगे सिल्वर, और तीसरा हम यहाँ पे ले लेंगे क्या, ब्रॉन्ज। अब इससे हमको ये एक्स एक्सिस का लिस्ट रेडी हो गया। अब आपको वैल्यू मैच करना है। देखिए गोल्ड के लिए ये ट्वेंटी है, तो हमने पहली वैल्यू गोल्ड के लिए लिए ट्वेंटी, दूसरा यहाँ पे सिल्वर देखिए तो ये यहाँ पर फिफ्टीन बता रहा है, तीसरा अगर आप देखें तो सेवनटीन पॉइंट फाइव यहाँ पर ये वैल्यू आ रही है। ये दोनों हमको मिल गई। इसके बाद हमने जो पीएलटी ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिया है उसके हम बार मेथड को कॉल करेंगे और इसके अंदर एक्स एक्सिस के लिए एक्स को और वाई के लिए वाई को पास कर देंगे। ये हमारा चार्ट रेडी हो जाएगा। लेकिन आप इसको शो भी करेंगे। शो करने से पहले एक बात और देखिए, यहाँ पर एक्स एक्सिस का नाम दिया है मेडल टेली। तो एक्स एक्सिस का नाम देने के लिए आप क्या लिखते हैं, एक्स लेबल, और लेबल के अंदर जाके आप यहाँ पे दे देंगे मेडल टाइप। ऑलराइट, ये मेडल टाइप आपने दे दिया। इसके बाद फिर आप लेंगे वाई एक्सिस का नाम, that is my medal, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे P L T Y label and इसमें जाके आप दे देंगे यहाँ पर क्या नाम था इसका, मेडल। ऑलराइट, इसके बाद में फाइनली आप देखें यहाँ पर इसका हेडिंग भी दिख रहा है। इसके लिए जो हम मेथड इस्तेमाल करते हैं that is P L T dot title. आप टाइटल ले लीजिए, उसमें जाके Indian medal tally and Olympics लिख दीजिए। तो मैं यहाँ पे इंडियन से लेकर यहाँ तक कर देता हूँ ओलंपिक्स, ठीक है। तो ये आपका पूरा का पूरा कोड रेडी हो गया, बट फाइनली आप पी एल टी डॉट शो करना यहाँ पर नहीं भूलेंगे। तो ये हुआ हमारे इस प्रोग्राम का कोड। लगभग तीन चार नंबर का ये एक क्वेश्चन आपका बन जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, इंपोर्ट करना है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का लेबल लेना है, मतलब उसकी वैल्यूज आपको चार्ट देख के लेनी है। बार चार्ट या लाइन चार्ट जो भी बनाना है वो मेथड कॉल करेंगे एक्स लेबल एक्स एक्सिस के नाम के लिए, वाई लेबल वाई एक्सिस के नाम के लिए। देन आप लोग टाइटल, जिसमें जो चार्ट का टाइटल है हम वो डिस्प्ले करेंगे और लास्ट में P L T dot show कर देते हैं। ये मेरा हुआ पहला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Here it is asking we can analyse the data in pandas with. तो आप डेटा को एनालाइज कर सकते हो सीरीज और डेटा फ्रेम दोनों से, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। Next it is saying out of the following which function can not be used for customization of chart in Python. तो इसमें से कौन सा फंक्शन आप चार्ट के कस्टमाइजेशन, कस्टमाइजेशन के लिए प्रयोग नहीं कर सकते, मतलब उसको मॉडिफाई करने के लिए। तो एक्स लेबल अभी हमने देखा, टाइटल हमने देखा, एक्स टिक्स भी होता है। टिक्स बेसिकली क्या रहते हैं, जो ये टिक मार्क्स लगते हैं उसकी सेटिंग के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, जो हमारे सिलेबस में नहीं है, but it is a function. तो जो कलर यहाँ पर फंक्शन दिख रहा है, this is not there actually for the customization. Actually colour क्या होता है, एक प्रॉपर्टी होती है। जब हम कोई बार चार्ट बनाते हैं तो उसके अंदर जैसे आपने दिया एक्स और वाई, तो वैसे ही हम colour equal to red green blue जो भी आप देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। तो ये कलर एक प्रॉपर्टी होती है, ना कि मेथड। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन बी। हम आगे बढ़ेंगे।
यहाँ पर ये बोलता है write the minimum number of arguments required for plot you know अब प्लॉट अगर आप फंक्शन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो मिनिमम आर्ग्यूमेंट कितने चाहिए, तो जाहिर सी बात है एक्स और वाई एक्सिस तो देना ही पड़ेगा, इसलिए यहाँ पर इसका आंसर क्या आएगा, टू आएगा, क्योंकि अगर आप लिखते हो P L T dot plot तो ऑब्वियसली एक्स और वाई तो दोगे ना, तो ये तो ज़रूरी है, इसलिए मिनिमम दो तो चाहिए ही चाहिए। फिर अगला क्वेश्चन बोलता है कि अगर आपको ग्राफ को सेव करना है पाइथन पे तो उसके लिए आप कौन सा फंक्शन इस्तेमाल करते हैं, so that is for save fig. तो आप लेते हैं P L T dot save fig और इसके अंदर जब आप जिस भी फाइल नाम से सेव करना चाहते हैं चार्ट को तो वो नाम आप देंगे। फिर यहाँ पर एक्सटेंशन उसका आप डॉट जे पी जी दे सकते हैं, पी एन जी दे सकते हैं, पी डी एफ दे सकते हैं, है ना। इस तरह से इनका आप इस्तेमाल करेंगे, इसके अलावा बाकी और कोई एक्सटेंशन आप नहीं देंगे। तो ये तो बात हुई हमारे सेव फिगर की। The next is asking that ये चार्ट को आप देखो और इसको देखने के बाद आप ये नोटिस करो और बताओ कि इसमें से कौन सा इसका सही कोड है। तो आप देखिए यहाँ पर ये बोल रहा है, देखिए सबसे पहले तो वन, वन पॉइंट टू फाइव ऐसा दिखा रहा है, तो पहला ये पॉइंट है this is one, फिर दूसरा यहाँ पे टू है, फिर ये तीसरा क्या है थ्री है। पहली बात तो ये, तो एक्स एक्सिस में आ गया वन, टू और थ्री, और वाई एक्सिस में क्या बोल रहा है यहाँ पर, तो आप देखेंगे पहले वन के लिए इसने बताया फोर पॉइंट ज़ीरो, दूसरा यहाँ पर देखेंगे तकरीबन फाइव पॉइंट ज़ीरो है, और तीसरा यहाँ पे बोल रहा है वन पॉइंट ज़ीरो। तो ये इसकी वैल्यू हो गई। चूंकि ये लाइन चार्ट है तो यहाँ पर क्या होगा, P L T dot plot होगा, जिसमें आप एक्स और वाई को क्या कर दोगे, पास कर दोगे। तो इसके आधार पे यदि आप देखो तो यहाँ पर सीधे सीधे दिख रहा है वन टू फोर फाइव वन, ठीक है। तो वन टू फोर फाइव वन यहाँ पे दिख रहा है, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, ये बिल्कुल सही चल रहा है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ये बोलता है कि इस स्टेटमेंट को रीड करके बताओ कि हिस्टोग्राम के बारे में ये यहाँ पर स्टेटमेंट जो लिखा है वो सही है कि नहीं है। तो first it is saying the to make the histogram with matplotlib we can use P L T dot hist function, बिल्कुल सही बात है, हिस्ट फंक्शन का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा, the bin parameter is compulsory to create what histogram. तो हिस्टोग्राम यदि आपको बनाना है तो उसके लिए बिन पैरामीटर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको मैं बता दूं कि बेसिकली जो बिन है ये ज़रूरी होता है, लेकिन ये डिफ़ॉल्ट अगर आप अगर आप केवल P L T dot hist करते हैं और इतने को अगर आप एग्जीक्यूट कर देंगे तो भी हमारा कोड हिस्टोग्राम क्रिएट कर देता है। बाय डिफ़ॉल्ट जो बिन्स होता है उसका इंटरवल कितना लेता है, ये दस लेता है। इसका मतलब यहाँ पर क्या है कि स्टेटमेंट ए तो करेक्ट है, लेकिन स्टेटमेंट बी जो है that is actually incorrect. So option C यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट होगा। हम आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। Which graph should be used where each column represent a range of values and the height of a column correspond to how many values are in the range. तो आप यहाँ पर देखो ये क्या बोल रहा है यहाँ पर कि रेंज की बात कर रहा है और आपको कॉलम की बात कर रहा है। तो देखिए कॉलम और रेंज, रेंज मतलब एक पर्टिकुलर कॉलम मतलब कि उस जगह पे कितनी वैल्यूज गिर रही हैं।
तो जब रेंज आ गया मतलब ऑब्वियसली क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये हिस्टोग्राम हो जाएगा, क्योंकि हिस्टोग्राम में आप क्या करते हैं, कंटिन्यूस वैल्यू लेते हैं one two five, you know six to ten, then यहाँ पे इलेवन टू ट्वेंटी। इसको सही तरीके से समझने के लिए आप मेरे matplotlib Plotting with Pyplot का वन शॉट देख लीजिएगा, जैसे मैंने आपको पहले बोला, लिंक उसका नीचे आपको मिल जाएगा। मैं आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पर यह बोलता है the command use to give the heading to a paragraph is not paragraph means graph के लिए। तो ग्राफ की हेडिंग के लिए अभी हमने एग्जांपल देखा, P L T dot title का आप इस्तेमाल करते हो। Using Python matplotlib dash can be used to count how many values fall into interval. तो अभी हमने डिस्कस किया, आपको समझ में आ गया हम बात कर रहे हैं यहाँ पर किसकी, हिस्टोग्राम की। आगे बढ़ते हैं ना अगेन यहाँ पर ये देखिए क्वेश्चन बोल रहा है कि इसको देख के आपको इसके लिए क्या करनी है, प्लॉटिंग करनी है। तो प्लॉटिंग I think अब इसके लिए आसान होगी, फिर भी हम देखते हैं। हमने सबसे पहले लिया import matplotlib dot pyplot, ठीक है ना, एस पी एल टी। हम प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि आपको पूरा ही याद हो जाए। अब एक्स एक्सिस चाहिए और वाई एक्सिस चाहिए, तो एक्स में देखिए दो तीन चार पाँच छः सात, तो आपका सीधे यहाँ पर आ गया दो तीन चार पाँच छः सात। हालांकि आप इसमें रेंज मेथड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट फिर भी मैं इसको सिंपल रखता हूँ। वाई में आप देखिए वन है, then to है, then three है, then four है, then five है, then six है। तो ये हो गया one two three four five and six. अब इसके बाद में आप क्या ले लेंगे, P L T dot plot करेंगे, क्योंकि लाइन चार्ट है, एक्स और वाई को पास कर देंगे, that's it, P L T dot show. यहाँ पर कोई भी लेबलिंग नहीं हुई है, आप देखिए ना एक्स है ना वाई है ना टाइटल है, इसलिए हम सिंपल ये कोड लिखेंगे, हमारा ये चार्ट क्रिएट हो जाएगा। I hope आपको ये बन जाएगा। तो ये आपके चार नंबर तो पूरे बनने चाहिए। फिर से यहाँ पर देखिए ये चार्ट बोल रहा है, हमने यहाँ पे सबसे पहले इंपोर्ट किया matplotlib dot pyplot S P L T. आप इसको चाहें तो फिनिश कर सकते हैं अपनी एंड पे। अब सबसे पहले आप एक्स लेंगे, देखिए सेवन एट नाइन और टेन, इस बार ये रोमन लेटर में है सेवन, then है आपका एट, then है नाइन और फिर ये टेन है। आप इसको इस तरह से इन्वर्टेड में ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद आप y लीजिए, y में ये वैल्यूज़ क्या दे रहा है, फोर्टी, then fifty, then लगभग thirty five and then again forty five. तो फोर्टी हो गया, फिफ्टी हो गया, थर्टी फाइव हो गया और क्या हो गया मेरा ये फोर्टी फाइव हो गया। उसके बाद ये बार चार्ट है, तो आप क्या करेंगे, पी एल टी डॉट बार कर लेंगे, जहाँ पर एक्स और वाई को आप पास कर देंगे। चूँकि यहाँ पर कोई भी अलग से वैल्यू नहीं है, इसलिए आप डायरेक्ट करेंगे P L T dot show और ये आपको आंसर प्रोवाइड कर देगा। आप इसे एक बार एग्जीक्यूट करके ज़रूर देखेंगे अपने एंड पे। नेक्स्ट अगेन ये क्वेश्चन आया था ट्वेंटी ट्वेंटी में, यहाँ पर फिर से आप देखिए पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, एक्स में आपने क्या लिया दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार अठारह आपने ले लिया।
Y में जो इसकी वैल्यूज है that is 80, 80, 85 और 90। ये क्या हो गया 80, 80, 80, 85 एंड what your 90। इसके बाद में आपने यहाँ पर कॉल किया P L T dot bar, जिसमें x और y को पास किया। But this time you can see here this is v, uh, year, so we will take this plt dot x label where we'll pass this year as an argument, and then we'll take this plt dot y label where again we will pass this you know pass percentage, so we can say this pass percentage. All right, and then we can close this bracket and we can here all these are dot. All right, so it will be then plt dot show. So this code will be run, uh, so automatically answer आएगा. And one more thing, you have to import matplotlib as what plt. All right, so please finish this code and आपका ये आंसर आपको मिल जाएगा. Next we try to see, you know, Gaurav has written a Python code to create a bar plot. तो ये क्वेश्चन बैंक का क्वेश्चन है, चलिए इसको डायरेक्ट मैं वहीं पे प्लेस कर देता हूँ। See, this is the question. All right, यहाँ पर ये आपका देखिए ये बार ग्राफ बना हुआ है, इसमें दो रेंजेस हैं। इसके बाद में देखिए यहाँ पर ये बोलता है कि इंपोर्ट करना है, तो ऑब्वियसली जब आप इंपोर्ट करेंगे तो यहाँ पर आप क्या लिख देंगे, सबसे पहले तो यहाँ पर आ जाएगा मैटप्लोटलिब, ये तो आप समझ ही गए हैं, matplotlib dot you know pyplot, ठीक है। उसके बाद में आप देखिए यहाँ पर कोड में पीएलटी है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पीएलटी आ जाएगा। This is my statement one. City हो गया, जेंडर हो गया, इंडेक्स हो गया, पीएलटी डॉट बार में ये कोड लिखा हुआ है। Then यहाँ पर ये बोलता है कि पीएलटी डॉट, अब यहाँ पर देखिए ये बार ही है ना, तो यहाँ पर भी वापस से क्या ले लोगे आप, बार ले लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअली क्या हो रहा है देखिए यहाँ पे दो बार है, तो पहले इसने क्या किया, देखिए सिटी है, जेंडर है, हैप्पीनेस इंडेक्स है, तो पहले यहाँ पर इसने ये वैल्यूज पास की पॉइंट टू फाइव वाली और हैप्पीनेस इंडेक्स को डाल दिया। सेकंड में डिस्टेंस मैनेज किया, फिर हैप्पीनेस इंडेक्स फीमेल लिया, तो दोनों अलग अलग लिस्ट को इसने पास कर दिया यहाँ पे, ठीक है। Then इसके बाद में अगला यहाँ पर स्टेटमेंट टू लिखा हुआ है। Let's see what it is asking about statement two. Identify the suitable code to use the blank space. तो हमने यहाँ पे देखा matplotlib dot pyplot as P L T. What is the name of function to plot the required bar, तो इसमें तो ऑब्वियसली हमारा बार ही आएगा। Third it was saying that fill in the blank in statement three to set chart title. तो देखिए चार्ट टाइटल करना है तो पी एल टी डॉट टाइटल का ही आप इस्तेमाल करेंगे, एक्स टाइटल वाई टाइटल और शो तो होता ही नहीं है। The next it is saying identify the suitable code for line number four, line marked as statement four to display the legend as. तो लीजेंड डिस्प्ले के लिए आप क्या लिखते हो, पी एल टी डॉट लीजेंड, मतलब यहाँ पर ये जो लीजेंड प्लेस करने के लिए बोल रहा है स्टेटमेंट नंबर थ्री में, so here this will be P L T dot Legend. All right, and इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन में ये बोलता है fill in the blank in the statement 5 to display the plot. So ये आपको समझ में आ गया होगा, that is P L T dot show. All right, so this is how we can get the answer. हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Now here it is saying that Python package used for two D graphics. तो टू डी ग्राफिक्स के लिए हम कौन सा पैकेज यूज करते हैं, matplotlib dot P L T, या इसको आप बेटर तरीके से याद रखिए कि matplotlib dot Pyplot, ठीक है ना, ये होना चाहिए, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। Next it is saying that which of the chart you know following chart element is used to identify data series by its colour pattern. Data series को कलर पैटर्न से कौन आइडेंटिफाई करता है? देखिए जब आप कोई चार्ट बनाते हैं, here you can see, suppose this is my chart, all right, कुछ इस तरह से बनाया और इसके बगल में यहाँ पर भी एक चार्ट है कुछ इस तरह से। I just try to you know identify this. तो आप देखिए इसके साथ एक बॉक्स बना रहता है जहाँ पर ये ब्लैंक और इसका आइडेंटिफिकेशन आपको मिलता है कि this is for this particular data and this is for this particular data. तो हम इसको क्या बोलते हैं, लीजेंड बोलते हैं। तो लीजेंड जो होता है वो you know different colour pattern से आइडेंटिफाई करता है डिफरेंट डेटा सीरीज को। So the correct answer is option B. We move to the next question. Which of the following is the correct syntax for displaying title on the chart? तो आपको ये क्लियर हो गया। हम यहाँ पे सॉरी क्या यूज करेंगे, P L T dot title, जिसके ब्रैकेट में हम क्या करेंगे, चार्ट को पास करेंगे। It is a function. Let's move to the next one. Now here it is saying that कि आपको अगर हिस्टोग्राम बनाना है और इस तरह का हिस्टोग्राम बनाना है तो आप क्या यूज करोगे। तो देखिए पहले तो आप P L T dot hist करोगे, तो अगर आप हिस्ट करोगे तो पूरा ये शेडेड होगा, मतलब जितने भी इसके बार बनते हैं। बिन पास कर दो तो वो तो इंटरवल हो गया, मतलब फ्रीक्वेंसी रेंज हो गई। लेकिन अगर इस तरह का आपको बार चाहिए हिस्टोग्राम में तो उसके लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं हिस्ट टाइप में स्टेप। तो इसका जो करेक्ट आंसर है स्टेप होगा। देखिए स्टेप कर देंगे तो ये सारा इस तरह से वाइट पूरा दिखेगा, केवल आउटर जो होगी कॉलम की लाइंस आपको दिखाई देती हैं। तो थोड़ा सा आप इसको जानकारी में रखिएगा आपको कि जब आप स्टेप कर देते हैं तो इस तरीके से ये दिखाई देता है। बाकी स्टेप फील्ड वगैरह जो होता है वो स्टेप में क्या करेगा, इसको बनाएगा और इसके अंदर फिर कलर फील कर देता है। बट that is वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है केस और थोड़ा वो कंफ्यूजन क्रिएट करता है। तो फिलहाल अगर आपके मैं सिलेबस के अकॉर्डिंग देखूं तो स्टेप या बार, बार वैसे देने की आपको ज़रूरत नहीं क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ये बार ही होता है, तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। Then the next question is कि यहाँ पर ये डेटा विजुअलाइजेशन के बारे में कुछ पॉइंट है, तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सही नहीं है। First it is saying that ये लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर में आया था, I mean term 1 के, that graphical representation of information and data, तो ये बिल्कुल सही है।
Helps user in analysing a large amount of data in simpler way, बिल्कुल आप बोल सकते हैं। Data visualization makes complex data more accessible, understandable and usable, ये भी सही लग रहा है। Now the last is saying no library needs to be imported, तो ये यहाँ पर पूरी तरह से गलत है, क्योंकि आप हर बार क्या इस्तेमाल करते हैं, matplotlib डॉट Pyplot का, ठीक है ना। तो ऑप्शन डी यहाँ पर गलत होगा। The next is asking, आप यहाँ पर ये चार्ट देखो, यहाँ पर आप देखो कि जब आप मैटप्लॉटलिब को इंपोर्ट कर रहे हो तो पीएलटी के नाम से। अब ये बोल रहा है कि आपको अगर लाइन चार्ट बनाना तो इसमें कौन सा कोड सही होगा। So you can see here line chart के लिए हम कौन सा मेथड इस्तेमाल करते हैं, option number four that is P L T dot pyplot. तो बहुत ज़्यादा इसमें कुछ हार्ड क्वेश्चंस नहीं है। एक ही चीज़ ध्यान रखिए कि ग्राफ दिया है उसका कोड आपको लिखना आना चाहिए, या कोड अगर लिखा हुआ है तो मिसिंग स्पेस होगा उसको फिलिंग करने के लिए बोलेगा। तो एक प्रैक्टिस आप कर लीजिएगा डिफरेंट लाइन चार्ट बनाने का, बार चार्ट बनाने का और हिस्टोग्राम बनाने का। उनको एक बार बना के देख लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए कौन कौन से लेबल्स हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है। टाइटल आपको इस्तेमाल करना है, फिर से मैं यहाँ पर एक बार लिख देता हूँ। आपको जो जो तैयारी करनी है दैट इज़, आप जो पीएलटी लेंगे तो आपको बार को याद रखना है, आपको प्लॉट को याद रखना है, आपको हिस्ट को याद रखना है, ठीक है। आपको बिन्स के बारे में थोड़ा सा पढ़ना है। इसके बाद में आपको लेना है एक्स लेबल मेथड जो कस्टमाइज करते हैं, वाई लेबल मेथड को आप इस्तेमाल करेंगे, लीजेंड मेथड को आपको याद रखना है, टाइटल मेथड को आपको क्या करना है, याद रखना है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा कुछ इसमें नहीं आने वाला है। सो मैं उम्मीद करता हूँ कि जो आपको मैंने बताया वो क्लियर हुआ होगा। तो चलिए फिर आज सेशन को यहीं पे एंड करेंगे। आप प्रैक्टिस कीजिए, किसी भी तरह का डाउट होने से आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। So bye bye, take care of yourself, keep practicing, keep learning hard. Thank you so much for watching this video. Video पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Bye bye and take care.